इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप दोस्तों OnePlus Nord C E three Lite five G के मोबाइल फ़ोन में किसी भी app को दोस्तों आप जो है दोस्तों hide kaise कर सकते हैं, मतलब आप दोस्तों अपने फ़ोन में किसी भी app को दोस्तों छुपा कैसे सकते हैं, मतलब hide करके आप कैसे रख सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। इसके लिए आपको जाना है OnePlus Nord C three Lite five G mobile phone की सेटिंग में। सेटिंग में आकर नीचे आना है, नीचे आपको यहाँ प्राइवेसी का ऑप्शन मिलता है, इस पर करना है क्लिक। और उसके बाद एक बार आपको यहाँ फिर से प्राइवेसी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ दोस्तों hide app का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको करना है क्लिक। उसके बाद देखिए अगर आपके फ़ोन में पहले से प्राइवेसी पासवर्ड सेट होगा तब दोस्तों वो प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पर आपको दोस्तों मांगा जाएगा, तो आपको जो है अपना दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड देना है डाल। लेकिन अगर आपके फ़ोन में पहले से प्राइवेसी पासवर्ड सेट दोस्तों सेट दोस्तों नहीं होगा तब दोस्तों जब आप यहाँ जब आप यहाँ hide app पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले एक दोस्तों प्राइवेसी एक दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए कहा जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन में प्राइवेसी पासवर्ड पहले से दोस्तों नहीं सेट है तो दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए आपको दोस्तों यहाँ सेटिंग पर करना होगा क्लिक। और उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ से छः अंक का छः अंक का दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट कर सकते हैं। और दोस्तों आप यहाँ use a different password type पर क्लिक करके फोर डिजिट फोर डिजिट को सेलेक्ट करके सेलेक्ट करके फोर डिजिट का भी प्राइवेसी पासवर्ड सेट कर सकते हैं। और, और आप यहाँ फोर टू सिक्सटीन डिजिट को सेलेक्ट सेलेक्ट करके चार से सोलह अंकों का भी सेट कर सकते हैं। और, और आप यहाँ दोस्तों पैटर्न पर क्लिक करके दोस्तों पैटर्न को भी प्राइवेसी पासवर्ड में सेट कर सकते हैं। और आप यहाँ अल्फा न्यूमेरिक पर क्लिक करके दोस्तों पासवर्ड टाइप का मतलब कि दोस्तों अंक और अक्षर को मिलाकर भी दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट आप, आप दोस्तों कर सकते हैं। मुझे दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड में, में दोस्तों पैटर्न को रखना है, तो चलिए हम दोस्तों यहाँ जो है पैटर्न पर देंगे क्लिक कर और दोस्तों एक पैटर्न को लेंगे ड्रॉ कर। तो दोस्तों एक बार जो है दोस्तों पासवर्ड डाल देने के बाद दोस्तों कंफर्म करने के लिए दोबारा से आपको फिर से जो है फिर, फिर से दोस्तों पासवर्ड या फिर दोस्तों पैटर्न देना है डाल। और उसके बाद एक दोस्तों सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर सेट करने के लिए दोस्तों कहा जाएगा और आप दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके क्वेश्चन दोस्तों सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं जो है यहाँ से एक क्वेश्चन लेता हूँ सेलेक्ट कर फादर नेम और आंसर में डाल देंगे हम अपने पिताजी का नाम। तो दोस्तों इसी तरीके से आप जो है एक दोस्तों सिक्योरिटी क्वेश्चन का ये का आंसर यहाँ पर दीजिए डाल, या फिर दोस्तों आप जो है यहाँ सेट रिकवरी ईमेल पर क्लिक करके आप अपना कोई जीमेल आईडी भी यहाँ पर ऐड दोस्तों कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर या फिर दोस्तों जीमेल आईडी इसलिए यहाँ पर ऐड करने के लिए कहा जाता है ताकि ताकि दोस्तों अगर आप कभी अपना प्राइवेसी पासवर्ड भूल जाएं तो दोस्तों बाद में आप जो है दोस्तों इस सिक्योरिटी क्वेश्चन की आंसर या फिर दोस्तों जीमेल आईडी की मदद से आप जो है अपना भूला हुआ प्राइवेसी पासवर्ड रिकवर कर सके। तो दोस्तों यहाँ पर एक जो है प्राइवेसी पासवर्ड का दोस्तों या तो आपको आंसर देना है डाल या फिर दोस्तों आपको जो है अपना कोई जीमेल आईडी देना ऐड कर ऐड कर देने के बाद ऊपर आपको यहाँ डन पर क्लिक कर देना है।
डन पर दोस्तों देना क्लिक कर, उसके बाद आपके फ़ोन में प्राइवेसी पासवर्ड सेट हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए, अगर आप दोस्तों पहली बार अपने फ़ोन में किसी ऐप को हाइड करने के लिए दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आए होंगे तो दोस्तों देखिए आपको दोस्तों जिस ऐप को हाइड करना है तो दोस्तों उस ऐप का सेटिंग यहाँ पर दोस्तों इनेबल करना होगा। जैसे दोस्तों मुझे जो है मुझे जो है क्रोम को हाइड करना है तो चलिए दोस्तों हम जो है यहाँ दोस्तों क्रोम वाला सेटिंग ही दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देखिए अगर आप दोस्तों पहली बार किसी ऐप को हाइड करने के लिए दोस्तों आए होंगे तब आपको यहाँ पर दोस्तों एक जो है दोस्तों एक्सेस कोड सेट करने के लिए कहा जाएगा। तो दोस्तों एक्सेस कोड सेट करने के लिए दोस्तों आपको जो है यहाँ सेटिंग पर करना है क्लिक और दोस्तों एक्सेस कोड आपको दोस्तों इस तरीके से सेट करना होगा। आ, सबसे पहले दोस्तों आपको दोस्तों यहाँ पर डाल देना होगा हच और उसके बाद आप दोस्तों एक से सोलह अंकों का कोई भी दोस्तों अंक दोस्तों यहाँ पर आप जो है डाल सकते हैं। चल चल चलिए दोस्तों मैं जो है यहाँ पर वन टू थ्री फोर देता हूँ डाल और उसके बाद दोस्तों लास्ट में भी आपको दोस्तों हच को ही दोस्तों रखना होगा, मतलब कि दोस्तों लास्ट में भी आपको दोस्तों हच ही दोस्तों डालना होगा। चलिए हम जो है फिर दोस्तों हच देते हैं डाल। तो दोस्तों इसी तरीके से दोस्तों एक लेना है एक्सेस कोड सेट कर और सेट कर देने के बाद ऊपर आपको यहाँ डन पर देना है क्लिक कर, फिर डन पर क्लिक करना है, आपके फोन में एक्सेस कोड सेट हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए जिस भी ऐप को हाइड करना है बस दोस्तों उस ऐप का सेटिंग देना है यहाँ से दोस्तों इनेबल कर। तो आप दोस्तों जिस जिस भी ऐप का सेटिंग यहाँ पर देंगे इनेबल कर तो दोस्तों आपका वो ऐप आपके फोन से दोस्तों हाइड हो जाएगा और दोस्तों यहाँ जो है हाइड ऐप वाले में दोस्तों ऐड हो जाएगा। सो इस तरीके से आप दोस्तों जो है ऐप को हाइड कर सकते हैं। और फिर दोस्तों देखिए अगर आप दोस्तों डायलर में जाएंगे और दोस्तों उसके बाद जो आपने दोस्तों वहां पर एक्सेस कोड दोस्तों सेट किया था तो दोस्तों जब आप जो है अपना दोस्तों एक्सेस कोड यहां दोस्तों डायलर में डालेंगे तब दोस्तों आपने जितने भी ऐप को हाइड दोस्तों कर आपने रखा होगा तो वो सारा हाइड ऐप यहाँ पर आ जाएगा। सो इस तरीके से आप ऐप को हाइड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।